अखंड भारत क्या है ? किस नहीं पाकिस्तान की डिमान्ड किसने की यह सबसे बड़ी चीज है रहे रहे हैं जो जिनोंने डिमांड नहीं कि नहीं तो किसे ब ही पाकिस्तानी यान पंजाब इसी लाई प्रपक्तुफा बलुचिस्तान इन लोगों ने कभी पाइलग पाकिस्ताने की डिमांड नहीं किये थी यूपी और विहार के मुसल्मान आज भी ही रह रहे हैं लेकिन मुशर्रफ के पास बेजन था लेकिन बस चरनी डेकिए जिस समय Prophet Muhammad थे उस समय उनके भी खिलाफ लोग बोलते थे Jesus Christ थे उस समय उनके खिलाफ लोग बोलते थे भगवार ऑन राम की खिलाफ बोलते थे तो हमारी दिवात उम्हारी क्या ओकात है वोग हमारी खिलाफ भी बोलेंगे और आपके जिवाफ निया प्रॉफे मुहमेस है तो इनके सामने नहीं छोड़ा लोगों ने तो आपको क्यों छोड़ेगे ठीक है सच बात यह अच्छा दूसरी बात अगर मैं यह बोलू कि एक आदमी है जिसने मेरे सामने बैठा है वह बड़ा अच्छा आदमी है जिसने पीली शर्ट पहनी है वह इस वीडियो में हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहने मुझे यह बताएं कि एक रिपोर्ट आई है जिसके मताबिक इंडिया की जीडीबी की अगर बात करें बहुत तेरी से ग्रो होती नजर आ रही है क्या आप यह मुझे बताएं इसके पीछे वज़ा है या पीएम मोधी इंडिया के पीएम मोधी का वीजन इसके पीछ इंडिया यह बहुत अच्छे प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने एक रास्ता दिया और क्योंकि वह थांसे हुए थे इतनी सारी कोलेशन गौर्मेंट में ती और उनके डिसेजन लेकिन दे लेने के मेकानिजम बढ़ा खराब था प्राइमेस्टर मोधी फुल फ्लेज़ेट मेज़ूर्टी में अए हैं डिसेजन लेने में उने मिनट लगते हैं घंटे नहीं तो प्राइम इस्टर मोधी के ट उना वोगों को फ्री में राशन दिया रहा है इतनी पॉपॉलेशन सिर्फ दो कंट्रीज एक इंडिया खुद और एक चायना और चायना भी असी करोड लोगों को फ्री में राशन नहीं दे रहा है एक सो चालेस करोड लो वर्ल की लाजस्ट पॉपॉलेशन को प्रीमे वैक्सिनेशन देना सिर्फ इंडिया कर सकता था और कोई निकर सकता था यह प्राइम निस्टर मूधी की खूबी है रोहित भाई मुझे यह बताएं उस टाइम पे ठीक है नो डौट के कोई प्राइम नि संसिर होंगे लेकिन उस टाइम पे इंडिया की बढ़ना उस टाइम पे इंडिया की एकान 200 ग्रो करना जिस टाइम पे अमेरिका जिस टाइम पे दुनिया की बड़ी बड़ी इकानमी नीचे जा रही है येज़े बौनसर की सारी इसे बोलते हैं कैसे आप एकॉनमी को रास्ता देते हैं और एकॉनमी तो रास्ता जो दिया जा रहा है वो इंडिया की तरफ से विए ओपनिंग आप जो बाहर से इंपोर्ट क्यों करें हम इंडिया में बढाएंगे हम सेलफ़ोन देंडरिंग में गोश रहे हैं हम इंडिया की एकॉनमी 7.2 परसेंट पर राइस होई है राइट सेवन पॉइंट टू परसेंट और पहले पिछले साल तो यही टाइम पे नाइन परसेंट राइस करें तो पूरी वर्ड एकॉनमी डेसेशन में जा रही है जर्मनी तो नेगेटिव प्रोथ रोट में चला गया और ब्रिटन की भी सूरत एहाल बहुत अच्छा नहीं है हम बात करें रोहिद वाई चाइना की भी बात करें वो भी हमारे सामने है कि जो सूपर पावर बनने की दोड़ में है हुद को यह कहता है कि हम नंबरवानी कानमी बनने जा रहे हैं उनकी भी आप सिच्वेशन देख लें तो मैं तो एक दफा हिरान होता हूं कि शायद यह क क्या कर रहे हैं कौन से ट्रैक पर चल पड़े हैं हुशी होती है अची बात है वेकिन हैरत भी बहुत होती है यह एक बात बोले तो किसी भी चोड़ना नहीं है और एक के यूथ को आप गाइडेंस देते हैं अचा हमारी यूथ जो है अब आज जब हम स्कूल कॉले पर पढ देंग हैं स्टेट्स कितनी हैं आज की आज के यूथ को इसमें ज्यादा इंट्रेस्ट आज का रही है मार्केट में mobile कैसे मैनुफैक्ट्र हो रहे हैं आज के यूथ को यह सबिक्नुक्तर कैसे काम करने हैं करना है वह कैसे करना है यह चीज़ों में इंट्रस्ट है डैफिनेटली आज के यूद को पता है कि कैसे आते हैं आज के यूद को पता है कि हमें कहां से यह सबसे इंपोर्टन चीज़ जो लड़के कॉलेज में बहुत जरूरी था इंपक्ट प्राइमनेस्टर मोदी का खुद का मैं उनको फॉलोवर नहीं लेकिन जो सच है जैसे आपको बोला जाता है कि आप एंडिया की तारीफ करते हैं मुझे जो चीज़ तो बिल्कुल मोद कि लिए मुझे खुद इंटराइक्ट करते हैं स्टूढेंस से कई बार सामें एक यूद्वार नहीए रन को कैसे आगे कि चलना की बात हर बार Me प्राइमिस्टर की रेडियो स्पीच है और वो उस रेडियो स्पीच में वह बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं जो उनका विजन है बच्चों के लिए सोसाइटी के लिए उनका इंटराक्शन विद्ध पीपल विद्ध सोसाइटी इस बंडफुल और जो पात दिया जा रहा ह है वो डिरेटली हमारे करिकलम में आ रहा है तो यह सोचने वाली बात है कि कहां हमारी एकॉनमी जाएगी इसके बाद क्या हम लोगों की आगे रास्ता है और स्टार्टप्स को स्टार्टप्स को बहुत सपर्ट किया जाता है सारे स्टार्टप्स सारे सक्सेस्पुल नहीं ह और यह एकॉनमी वाइबरेंट क्यों होई यह दो प्राइमस्टर सा हमें बैक टू बैक निगा है ठीक हो गया रोहिद भाई मेरी जो अब्जरवेशन है उसके मताबिक अगर हमारी आडियंस मैं अपनी आडियंस की बात करूं या यूद की बात करूं आज के टाइम पे किसी क नहीं रहा क्यों पाकिस्टान तबाह हो रहा है पाकिस्तान ये हो रहा है पाकिस्तान की इकानोमी गिर गए है आज के टाइम पे अगर कोई एड्योकेटिड लोग जो इंडिया से है खास Europe या इवन पाकिस्तां से भी है वो फोकस कर रहे है कि किस तरीके हमने दुनिा के सा जाए पाकिस्तन का नाम पूरी दुनिया में किया जाए किस तरीके से relations को बेथर किया जाए positivity create की जाए मुझे ये बताएं ऐसे टाइम पे जब आप तेजी से grow कर रहे हैं आपकी GDP बहृत तेजी से grow कर रहे हैं दुनिया इस चीज को मान रही है ऐसे टाइम पे एक इंडियन के नजबी पाकिस्तान ये जो लोग देख रहे हैं जो भी लोग इस टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं वो भी आंसर जरूर करिएगा जो इंडिया से देख रहे हैं खास तोर पे वो लोग आंसर करिएगा नीचे कुमेंट में के मुझे बता क्या ऐसी खाम्मी है जिसकी वज़ा से हम एकानोमी को ग्रों नहीं कर पारे एवन एकानोमी के लावा किसी भी फील्ड में हम प्रापर काम नहीं कर पारे रोहिद भाई आप इस पर क्या कहेंगे तरिके मैंने आप पिछले बीस साल में चुछ स्टड़ी करके बताया है स्टड चीज़ मुशर्ण के पास बिजन था लेकिन मुशर्ण अपनी ही सत्ता को पावर को कंसॉलिडेट करने में लगे रहे मुशर्ण के पास विजन था तभी ये समझ होता है एक्सप्रेस चली तभी मुनबाव कोकरा पार ट्रेंच चली तभी बस चली श्रीनगर और इंडिया के वीजाज मिलने शुरू है पाकिस्तान के वीजाज मिलने शुरू है ये विजन था कि हम दोनों को पीसफुल कोईग्जिस्टेंस करना है वो मुशर्ण एट वन पॉइंट टाइम इस लिबल पे भी आ गए थे कि कशनीर सॉलिशन फाइनल हो जाता लेकिन उसके साथ इससे पहले वाले मिलिट्री डिक्टेटर जो थे जिया उन्होंने तो खेर क्या बताओं पाकिस्तान को बर्बाद किया है वो इम्राइब दो चीज़े अब उसके बाद मैं एक चीज़ बोल रहा हूं कि पाकिस्तान को एक विजनरी लीटर चाहिए लेकर आये थे आक तो एक ऐसे लीटर को लाना बहुत जरूरी है ये और फो लीडर को फ्री है भी जरूरी है कि यह सोचने वाली बात है कि क्या आपके कंट्री में शराब नहीं दिखती है अगर आप बोलते हैं तो उसको ऑफिशली क्यों नहीं बेचा जारा है टैक्स आएगा दूसरी चीज़ आपके कंट्री में बहुत सारे ऐसे काम हो रहे हैं जो कि इसलाम में अलाउड नहीं है ले आपने बोला बहुत से ऐसे काम हो रहे हैं मैं अगर यह कहूं कि हमारे पाकिस्टान में इसलाम जो ओवराल सिस्टम है वो ही सिस्टम इसलाम के अगेंस है अगर हम बैंक की बात करें क्योंके बैंकिंग सिस्टम से ही एकानमी का सारा लिंक होता है तो हमारा बैंकिंग रहा है वो दुनिया को बता है रोहिद भाई आपकी पार्लीमेंट की बात करते हैं उस बात करने की रिजन ये है कि आपकी पार्लीमेंट में पाकिस्तान का मैप भी नजर आया आपकी पार्लीमेंट में कश्मीर आपकी पार्लीमेंट में नेपाल का मैप बंगलादेश का मैप नजर आया, उसके बीचे क्या रिजन है, अखंड भारत की बात की जा रही है, कुछ सोशल मीडिया की तरफ से, लेकिन जहां तक मैंने अबसर्व किया है, वो तो कोई हिस्टरी को लेकर कोई मैप बनाया गया है, कोई अपना इस रीके से, आप इसके ओपर क्या कहना चाहेंग उसको अखंड भारत का कोई नाम दे, तो अच्छी बात है, ना नाम दे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैं पाकिस्टानी चैनल में बोल रहा हूँ, इसलिए नहीं है, ये बात कॉंग्रेस ने भी अभी तक ये मुद्दा उठाया नहीं है, और उठायेगी भी त उसको अखंड भारत बोला जा रहा है, तो बोल सकते हैं, अखंड भारत क्या है, अखंड भारत क्या है, अखंड भारत is that civilization, जो के हमारी 5000 साल पुरानी civilization है, तो उसमें जब अखंड भारत की बात होती है, तो क्या ये बोला जाता है, कि हम सारे मुसलमानों को भारत निकाल द और वो इंडिया इतना बड़ा था हम सारे एकठे रहते थे इसको तोड़ दिया गया है कुछ लोगों ने तोड़ा किसी वज़े से तोड़ा हम आज पिर मिलके साथ बैठे हैं किसी ने ये बोला कि आमें अखंड भारत तो चाहिए लेकिन बिलाओड मुसलिम्स किसी ने बोल हम जैसे European Union है ऐसा एक अखंड भारत बनाने तो क्या प्रॉब्लम है वैसे दी तो प्रॉब्लम नहीं है न तो अखंड भारत का मतलब ये थोड़ी है कि हम पाकिस्तान को चाप्चर करने जा रहे हैं या उगानिस्तान को करने जा रहे हैं कंट्री अपने रहेंगे हम लोग आएंगे जाएंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है इंडियन रहेंगे पाकिस्तानी पाकिस्तानी रहेंगा ये इसका मतलब है अपने अपनी सोच की बात है के अगर किसी तरीके से अपस में ट्रेड की जा रही है और उन में वर्ल्ड वार हो चुकी है शर्मा जी आप तो मेरे से काफी ज़्यादा जानते होंगे वर्ल्ड वार हो चुकी है जिन स्टेट्स के दरम्यान जिन कंट्रीज के दरम्यान आज वो बिल्कुल बार्डर फ्री ट्रेड कर रहे हैं और हमारे यहा है जहां पर यह बोला गया कि हम हम रिलिजन की वजह से साथ नहीं रह पाएंगे यह प्रॉब्लम पर यह एक आदमिया दो आदमिया तीन आदमियों को सपना था यह डिमांड की किसने पाकिस्तान की डिमांड किसने की यह सबसे बड़ी चीज यूपी और पिहार के मुसल्मान पाकिस्तान नहीं किय थी यूपी और पिहार के मुसल्मान आजबि हैंड़ी रहा हैं लेकि लेकिन इसु यह है ना कि का पता नहीं हम पस यह来了 लेकिन हम no doubt पाकिस्तान एक पाकिस्तानी को यही नारा लगाना चाहिए लेकिन हिस्ट्री अगर उठाएं तो बंगालियों ने एफट की सारी अगर पाकिस्तान को एक मतलब कंट्री बनाया गया अगर पाकिस्तान मुमेंट चली तो उसके अंदर आप भी जानते हैं हिस्ट्री जानत जिसकी वजह से हमें बस जो दिखाया जाता है जो बटाया जाता है हम वही नारे लगाते हैं और उन नारों की वजह से यह देखें शर्मा जी मज़ा ताब है जब आपका अस्टेडिया में पाकिस्तान का फलैए किसी ब्रीज के ओपर लगता नजर आए और दुनिया में आज पाकिस्तान का क्या दुनिया में नाम है आज नेबर कंट्री का इंडिया का दुनिया में क्या नाम है सब के सामने है लेकिन हम फिर भी जजबात से बाहर नहीं निकल रहे हम फिर भी यह कहते नजर आते हैं अपने गार में देखें शर्मा जी मैं यहां पर खड़ा होगे यह कह दूँ कि मैं इंडिया को एक दिन में तबाह कर दूँगा मैं इंडिया को एक सेकंड में तबाह कर दूँगा इंडिया को कोई फरक पड़ेगा इंडिया तो हसेगा मेरे पे इंडिया के लोग मेरे पे हसेंगे जिस तरीके का वेलकम प्राइम निस्टर मोदी को मिलता ह उसके लिए बच्पन में चाय बेचनी पड़ती है उसके लिए कई साल जंगल में भटगना पड़ता है और उसके लिए गरी भी देखनी पड़ती है उन्होंने अपनी एक प्रेस्टीज खुद बनाई इससे पहले वाले प्राइमिनिस्टर मनमोहन सिंग भी इंडिया के प्र सौधेर भी रिप्राइमिनिस्टर लेकिन उनको साथ यह यहिए नहीं दिया और उनको वह वेलकम नहीं मिलता न तो यह करता है कि आप कितने कितनी मैनत कर पारें और आपके साथ था सथ क्शुट्रेंट ममोहन सिंग बहुतत चक्जट्थे लेकिन उनके साथ पॉलेटिकल इसको मनाना पड़ता था उनको वो वो डिसिजन ले नहीं पाते थे बहुत सारे एक एक नुक्लियर डील का डिसिजन में कितने हंगामे हुए यह मुवी है एक्सिटेंटल प्राइमिनेस्टर उनके अपने मेडिया डवाइजर की लिखी हुए किताब पे बनी है आप देख सकते हो और वो ही डिसिजन अगर प्राइमिनेस्टर मोदी ने लेना होता तो वो एक बात में बोलते हैं तो इसमें टाइम बेस्ट होता और कंट्री की प्रोग्रेस जो होती है वो रुकती है यहीं प्राइमि सब्वाइस से अ पर बे tougher decision making power दि रे चले अच्छी बात है और मैं चाहता हू हूँ के मतलब जो भी country है कोई भी even मैं चायना की बात करूं मैं चाहता हूँ कि चायना भी मजीद development की तरफ जा है मैं कहता हूँ if खानिस्तान सामने आता हूँ तो इसकी ये सोच है जो के पाकिस्तान के लोगों को बदलने की जरूरत है कि भाई नफरतों के साथ कभी कोई आगे नहीं बढ़ पाया महबत चाहिए पॉजिटिव माइंड चाहिए कोई भी चीज़ है उससे आपको सीख लेने की जरूरत है ना के उसमें से नेगिटिविटी निकालने की जरूरत है रोहिद भाई मुझे यह बताएं इंडिया की यूथ की अगर बात करें जो के जाहरी बात है जो सोशल मीडिया यूजर है वो आलमोस यूथ होते हैं वैसे तो अब हर एज के लोग सोशल मीडिया यूज़ का रहे हैं लेकिन यूथ पाकिस्तान को किस प्रस्पेक्टिव से देखती है किस एंगल से किस सोच के साथ समझती है आज के दोर में यार सच बताऊं तो आज की यूथ के पस काई में नहीं है पाकिस्तान सोचने का हमारे टाइम पे पाकिस्तान बहुत सोचते थे जब हम स्कूल में हुआ करते थे तब बहुत पाकिस्तान पे डिस्क्रिशन पाकिस nombreux कि यह हैं नेंग्स k Measure और उसके साथ किया रहे है कि नया फोन तेकनोल्यू इंधिया और उसके पाकिस्तान की जब बात आती है तो उनको यह रखता है कि नेबरिंग कंट्री है ठीक है और ये गोलता है यह और हम अपना काम करें या थी से उपर यूथ नहीं सूचाँ जाओ कि हां वहां से टेररिजम आती है तो उनको इस बात पे ज़रूर करते हैं कि यार हम भी तुमारे कंट्री में टेरर बेचते हैं जो तो उस पर बोलते हैं कि एक पर इसको सबग से खाना चाहिए लेकिन हमारे हमारी यूथ जो है वह सिर्फ एक चीज़ बोलता है कि आप अपना अगर आपके पस कुछ अच्छा हो तो हमें बताईए हम ले लेंगे हमारे पस कुछ अच्छा है आप ले लो खतन कानी ठीक है जाहरी बात है अगर कुछ हच्छा होगा तो ही अप्रिशेट किया जाएगा अगर लैट्स पोज आज पाकिस्तान की एकानमी बेहतरी की तरफ जाती है यह जो लोग देख रहे हैं वो भी जरूर कमेंट कीजिएगा और शर्मा जी आप बताएं आज पाकिस्तान की एकानमी अल्ला करे बेहतरी की तरफ जाती है तो क्या इंडिया की तरफ से अप्रिशेट किया जाएगा आज भी अप्रिशेट किया जाता है अगर पाक डाणकी का जैग में और चिछ्या देख लूज की करस्तों और निया की तरफ से कुछ अच्छा हो जाया है तो उसको प्रोजेक्ट पाकिस्तान में यह इंडिया की तरफ से हमेशा ख़रावी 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 क्यों प्रोजेक्ट किया जाता है ये भी मुझे नहीं पता कौन लोग उसमें वेस्टेड इंट्रेस्ट रखते हैं और पाकिस्तान में एक प्रॉब्लम ये भी है कि पाकिस्तानी लोगों को यूद को इंडियन यूद की तरह बना चाहिए कि हमें कुछ अच्छा लगेगा त सड़क पे नहीं लाता और कभी भी उस यूद को किसी मुसल्मान से कुछ नॉलेज मिल रही है तो वो लेगा इंडिया वाहिए तो कंट्री है जहां पे प्रोफेसर मुस्लिम है तो उसके पैट्ट हुए जाते हैं इंडिया अकीला हो कंट्री है जहां पे मुसलिम लड़के हिंदू प्रोफेसर से पढ़ रहे होते हैं कभी हैं नहीं बोलते की यह काफिर में नहीं बढ़ाएगा और मुसलिम प्रोफेसर को कहीं पे भी कम नहीं होती मुझे यह पताatas है। और जो रिपोट रिपोर्ट आई है रिसेंशली बहुत हराने वाली रिपोर्टर बहुत व्हीं जाधा ट्रेंडिंग भी है आने वाले पाइं साल में आप इंडिया को कहां पे देख रही तो उनको ये लगए पैसे कमी थी चैना के पास चानग के एकॉनोमी को बचाने के लिए 70s के end में ही अपनी economy open up कर दी थी और यह open up इंडिया ने 1990s में की तो करीब 10 साल से जादा और करीब 15 साल के आसपास पर ले गया है चाइना तो उसी के रिजल्स चाइना देख रहा है अगर इंडिया और चाइना दोनों एकठे करते हो पना तो शायद इंडिया बेहतर परफॉर्म कर रहा होता है और अब भी हम 15 साल के पीछे हैं अगर आप यह देखें वह तो डेफिनेटली डेफिनेटली देखे आप पीछे ही होँगे लेकिन आप उसको धीरे-धीरे करके कवर अप करेंगे तो उसको मिलेगा वही हो रहा है अगर आप ऐसे देखें कि आज से 15 साल पहले चाइनीज एकॉनमी कितने की थी तो वह थ्री ट्रिलियन की नहीं थी इंडिया थ्री ट्रिलियन है तो मतलब ओपन अप करने के बाद इतने हैं कि तो इसको देखें कि पसी थी सक्की में से आगे है पारे में अर्शा वप्रकॉण